नमस्कार दोस्तों, आपको ये तो पता होगा कि ग्रामीण डाक सेवकों को Hardship और Risk अलाउंस दिया जाता है, लेकिन ये सभी GDS ऑफिशियल्स को नहीं दिया जाता। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि Hardship और Risk अलाउंस क्या है। देखिए दोस्तों, Hardship और Risk अलाउंस एक ऐसा भत्ता होता है जो वैसे ऑफिशियल्स को दिया जाता है जो किसी हजार्डस एरिया में या फिर पहाड़ी इलाकों में अपनी ड्यूटी करते हैं, जो A B P M hilly areas और तालाब वगैरह पार करके अपनी सेवाएं देते होंगे, उनको ये बात अच्छे से पता होगी। होता क्या है कि ऐसे एरियाज़ में काम करने से एक तो हमेशा जान का खतरा बना रहता है या फिर कभी-कभी अप्रिय घटना होने का डर लगा रहता है। इसलिए इसको कंपनसेट करने के लिए और फाइनेंशियल स्ट्रेस है जो वित्तीय तनाव आता है ऑफिशियल्स के अंदर, उसको ख़त्म करने के लिए Risk एंड Hardship अलाउंस दिया जाता है। ऐसे जोखिम उठाकर अपनी सेवाएं देने का जज्बा भी हमारे GDS भाइयों के पास है। दोस्तों, स्पेशली जो जम्मू कश्मीर में अपनी सेवाएं दे रहे हैं और जो उत्तराखंड में अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, और शिमला तो आपको पता ही है, जो बड़े-बड़े पहाड़ी इलाकों में अपनी ईमानदारी से सेवाएं दे रहे हैं, उनको ये Risk एंड Hardship अलाउंस देना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और दोस्तों, आपको तो पता ही होगा कि सबसे ऊंचा, मतलब सबसे हाई पोजीशन पे, हाई, सबसे ऊंचे हाइट पे, हाई ऑल्टीट्यूड पे एक पोस्ट ऑफिस है, शिमला में ही है। आई थिंक हिक्किम नाम है उसका, हिक्किम एसओ करके, शायद हिक्किम में ही वो पोस्ट ऑफिस है। तो ऐसे जगहों पर हमेशा खतरा बना रहता है, तो ये अलाउंस भी ज़रूरी हो जाता है। और आज इसी अलाउंस के एरियर को लेकर ये वीडियो है। जो ऑल इंडिया ग्रामीण डाक सेवक यूनियन के, मतलब ए आई जी डी एस यू के जो जनरल सेक्रेटरी हैं एस एस महादेवैया, उन्होंने director general of postal services को एक लेटर लिखा है। आप देख सकते हैं यहाँ, to the director general postal services, department of post, Dak Bhavan, new Delhi. और उन्होंने इसी के एरियर को लेकर ये लेटर लिखा है। सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं, non payment of Hardship allowance to Gramin Dak Sevaks in Uttarakhand and J and K circles. मतलब जम्मू कश्मीर में और उत्तराखंड की बात हो रही है यहाँ पर, जहाँ पर Risk अलाउंस देना चाहिए था लेकिन अब तक वो पेमेंट नहीं हो पाया। इसी के पेमेंट को रिलीज़ करने के लिए यहाँ पर ये लेटर लिखा गया है, डीजी को रिमाइंड किया गया है एक प्रकार से। और ये 100% मिलेगा दोस्तों। थंबनेल में भी मैंने ऐसा ही लिखा है कि 100% ये मिलेगा, इसलिए मैंने थंबनेल में ऐसा लिखा है। क्यों मिलेगा तो आप ये नीचे देखिए, यहाँ पढ़ सकते हैं आप। You are well aware that the department of post granted Hardship allowance to Gramin Dak Sevaks vide memo number इतना डेटेड 20/1/2023। तो जनवरी में ये आदेश आ चुका है, जैसा मैंने थंबनेल में लिखा था। जनवरी में जब ये आदेश आ चुका है तो अब तक Hardship एंड Risk अलाउंस क्यों नहीं मिला GDS को, यहाँ पर यही सवाल किया गया है। तो उसके लिए फिर रिक्वेस्ट किया गया है कि इस पेमेंट को जल्दी से जल्दी रिलीज़ किया जाए और जब से बाकी है उसको एरियर के रूप में Hardship एंड Risk अलाउंस ग्रामीण डाक सेवकों के खाते में जमा किया जाए। यहाँ देख सकते हैं आप, the director general postal services are requested to kindly issue suitable instructions for immediate payment, immediate payment along with arrears to the Gramin Dak Sevaks in Uttarakhand and Jammu Kashmir circles. तो एक अच्छी न्यूज़ है ये, अगर नहीं मिला है किसी को, किसी GDS भाई बहन को Risk अलाउंस, तो उनको बहुत जल्दी मिल जाने वाला है और जब से बाकी है तब से एरियर मिलने की भी संभावना है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।